Assalamu alaikum, welcome to Ambitious Robotics and IT Solutions, this is me, your instructor Naila Ata Bhatti Dear Students, Office Management के 18 लेक्टर में आप सबको खुशाम दे आज की इस लेक्टर में हमने PowerPoint के आल्मोस जितने भी हमारे syllabus में, जितने भी टूल से वो हम सारे डिस्कस कर चुके हैं आज की इस लेक्टर में हम डिस्कुशन करेंगे, how to make a auto slider in PowerPoint तो हम basically start करेंगे, PowerPoint यह आपने चला रहे ना है और कोई theme पसंद है तो आप यहीं से select कर ले, like मुझे यह theme पसंद है, यह वाली तो create पे click कर दे, यह आपकी होगी, अब आप जाए insert में, new album from disk कोई भी एक folder बना ले, जिन folder के अंदर वो तमाम pics डाल दें, जो के आपने slide show में चाहते हैं ठीक है, insert कर दे, create कर दे इसको, ठीक है, design show, चलेंगे, यह हो गया और यहाँ आपने changing करनी है, change करने, नाइडा लेख रही हूँ, ठीक है, अब मैं आती हूँ, अब दूसरी सरफ animation पर पहले आ रहे हूँ, ठीक है यहाँ आ एक है, इसको select कर के, और कोई भी आप यूज कर लेए, ठीक है यहाँ पर आएं, इस पर click किया ठीक है, इधर आएं, इसको select करें ठीक है इधर आएं, इसको select करें इधर आए इसको select करें ठीक है इधर आए इसको select करके ठीक है कोई भी आपको जो पहते लगती हो आप वो यूज करने चाहिए ठीक है आइसे चाहिए हमने animation डाल लगी अब आते ही हम transition पे transition से पहले काम करोंगे मैं इसके पीछे background पे audio music डाल दोंगे audio from my PC इसकी फर्स लाइट पे आपने डाल लें डेक्स्टोप all files इसको मैं trim कर देती हूँ trim का मतलब आपको मैंने पहले भी बताया था trim का मतलब क्या होता है कि आप उसको आगे कर गाना चलाना चाह रहे हैं ठीक है जिसकी करना है ओन क्लिक ओन माउस क्लिक हतम करता रहता है यह अनि माउस क्लिक क्लिक करने से न हो आटमाटिकली और यहां timer सेट कर ले रहे है कितनी देर बात हो ठीक है मैं कहती हूँ यह दो मिनिट बात होजाए ठीक है apply to all सब क्या प्लाइब होजे अब मैं जब इसको चलाओंगी यह आपका स्लाइड शो त्यार हो जाएगा होफुली आप लोगो समझ आया होगा ठीक है आज के लिए तना काफी इंचादा अगे रेक्षर में हम लोग अपारी फिर मुद्रकात होगी तब तक के लिए अला आफिस